हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास एक PROTEC कंपनी का 14 इंच का अल्ट्रा स्लिम का टीवी लेके आया हूँ। इस टीवी का प्रॉब्लम देखूंगा, सॉल्यूशन करके ही बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है वो पहले देख लेते हैं। दोस्तों जब मैं टीवी को पावर देता हूँ, पावर देने के बाद देखिए पावर दिया, पावर देने के बाद जो हमारा पावर इंडिकेटर जलना चाहिए, पावर इंडिकेटर नहीं जल रहा है। जब मैं स्विच को ओपन करता हूँ, इस पे साइड पे स्विच है, स्विच पे ऑफ अप डाउन करता हूँ, तब भी हमारा टीवी पे कोई भी पिक्चर नहीं आ रहा है, मतलब कोई भी स्क्रीन पे कोई भी लाइट भी नहीं है। मतलब दोस्तों ये पूरी तरह से डेड होके आया है और इसको देखेंगे कहाँ पे प्रॉब्लम है, उसको रिपेयरिंग करेंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, नहीं तो कुछ भी नहीं पता चलेगा। मैं पहले टीवी को ओपन कर लेता हूँ, ओपन करने के बाद ही पता चलेगा कहाँ पे प्रॉब्लम होता है। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा 14 इंच का जो अल्ट्रा स्लिम का ट्यूब होता है, ये ट्यूब है और इसका योक कॉइल, और ये रहा हमारा बेस पीसीबी, और ये रहा हमारा मेन पीसीबी। दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम आया है ये हमारा मेन पीसीबी का ही प्रॉब्लम है, इसीलिए क्या करेंगे, मेन पीसीबी को चेक कर लेंगे। मैंने एक्सटर्नल एक कॉर्ड लगा चुका हूँ और लगाने के बाद इसको चेक करते हैं कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है, क्यों हमारा टीवी पे पावर ऑन नहीं हो रहा है और टीवी भी स्टार्टिंग क्यों नहीं है, वो देखने के लिए पहले पावर देंगे टीवी को। टीवी को पावर देने के बाद उसको चेक करेंगे इसका जो हमारा आउटपुट वोल्टेज होता है एसएमपीएस का, वो वोल्टेज क्या बोलता है। ठीक है, मैं पहले एक एक करके वोल्टेज चेक कर लूँगा। मैं टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद हमारे मीटर कॉर्ड को ग्राउंड कर लेंगे। देखिए ग्राउंड कर लिया हूँ और ग्राउंड करने के बाद इसको एक एक करके वोल्टेज चेक करेंगे। जैसे हमारा पहला जो वोल्टेज होता है 110 वोल्ट, उस पर देखते हैं क्या वो वाला वोल्टेज अप डाउन कर रहा है, वो 81 पे स्टॉकिंग कर गया है, स्टॉक है। और उसके बाद देख लेंगे ये वाला वोल्टेज 17 वोल्ट दिख रहा है और ये वाला वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं 7.9, और ये वाला वोल्टेज होता है 11 12 वोल्ट। मतलब दोस्तों ये जो वोल्टेज है, ये जो हमारा पहला जो वोल्टेज दिया गया है, ये पहला जो वोल्टेज है ये हमारा 80 वोल्ट दिख रहा है और दूसरा जो वोल्टेज है ये हमारा 110 वोल्ट होना चाहिए था, उस पर हमारा 80 वोल्ट आ रहा है। और उसके बाद जो दिख रहा है जो वोल्टेज, ये हमारा 27 वोल्ट का पॉइंट है, उस पर दिख रहा है 17 वोल्ट और 12 वोल्ट के जगह पे दिख रहा है हमारा 7.8 वोल्ट और 14 वोल्ट के जगह पे दिख रहा है हमारा 12 वोल्ट। मतलब दोस्तों क्या हुआ, वोल्टेज थोड़ा थोड़ा करके कम हो गया है क्योंकि ये स्टैंड बाई मोड पे है।
सिस्टम हमारा इस पे प्रोटेक्शन मोड दिया गया है। जैसे लोकल टीवी जो होता है, ये भी लोकल टीवी है, लेकिन इसका जो पीसीबी है इस पे प्रोटेक्शन मोड है। जैसे प्रोटेक्शन इसका स्टैंड बाई हो जाएगा, आईसी जब तक स्टैंड बाई मोड पे रहेगा तब हमारा क्या होता है, ये वाला सिस्टम हमारा काम नहीं, ये पावर सेक्शन हमारा पूरी तरह से वोल्टेज नहीं देगा, क्योंकि ये वाला प्रोटेक्शन मोड पे है। ये प्रोटेक्शन जब तक रहेगा ये वोल्टेज थोड़ा सा लो लो करके रख देगा, क्योंकि ये रिमोट से लाल बटन दबाने के बाद हमारा सिस्टम पे वोल्टेज लो करके रख लिया है, वोल्टेज लो करके रख लेता है। और रखने के कारण क्या है, हमारा सिस्टम पे जो जो वोल्टेज जहाँ पे जाना चाहिए वो थोड़ा सा वोल्टेज लो हो जाता है, और लो होने के बाद वो वाला पार्ट्स हमारा ख़राब होने का चांस कम हो जाता है। इसीलिए इसको प्रोटेक्शन कहा जाता है। प्रोटेक्शन दिया गया है स्टैंड बाई मोड से, स्टैंड बाई सेक्शन से, जो आईसी काम कर रहा है, क्योंकि आईसी काम कर रहा है ये वाला आईसी को वोल्टेज पहुंच चुका है। जो हमारा 5 वोल्ट होता है, जो हमारा इफ्रॉम आईसी को सप्लाई दिया जाता है, वो वाला वोल्टेज देखिए eight point nine volt, four point nine volt, मतलब हमारा 5 वोल्ट आ चुका है ये आईसी को, इफ्रॉम आईसी को। उसके बाद हमारा ग्राउंड होता है, दूसरा हमारा एचसीएल होता है, और तीसरा चौथा हमारा एचडीए होता है, जो हमारा डाटा और क्लॉक होता है। हमारा मेन आईसी को सप्लाई दिया जाता है और फ्रीक्वेंसी दिया जाता है, और एक सिस्टम ऑन ऑफ मेमोरी पे काम करता है। ठीक है, मेरा स्टैंड बाई तो होके रह गया है, इसीलिए स्टैंड बाई को रीच करना ज़रूरी है, नहीं तो हमारे सिस्टम पे कोई भी वोल्टेज, ये वोल्टेज तो बढ़ेगा नहीं है, लेकिन इसका जो 5 वोल्ट और 8 वोल्ट होता है वो भी हमारा काम नहीं करेगा। देखिए एम बी जो लिखा हुआ है, ये वाला वोल्टेज हमारा 5 वोल्ट का कनेक्शन है, जो हमारे ट्यूनर पे सप्लाई के दिया दी, दिया गया है। देखिए हमारा इस पर point two point three volt, और, और एक वोल्टेज होता है इस पर 9 वोल्ट जो हमारा सप्लाई दिया जाता है आई के के सप्लाई के लिए, जो हमारा बेस पीसीबी पे जाता है, वो वाला वोल्टेज भी हमारा इस पे जीरो आएगा, क्योंकि हमारा स्टैंड बाई सिस्टम पे हमारा वोल्टेज है, स्टैंड बाई सिस्टम पे हमारा आईसी काम कर रहा है, इसीलिए हमारा स्टैंड बाई पे हमारा कोई भी वोल्टेज नहीं बनेगा। क्यों स्टैंड बाई है वो देखने के लिए पहले तो इसका स्टैंड बाई पिन खोजना ज़रूरी है। स्टैंड बाई पिन को खोजने के बाद इस पे चेक करना है, ये वाला हमारा वोल्टेज, ये वाला हमारा रेगुलेटर सिस्टम है, और रेगुलेटर सिस्टम पे क्यों वोल्टेज नहीं ऑन हो रहा है। स्टैंड बाई जब तक हमारा रिलीज नहीं करेगा तो हमारा ये वाला वोल्टेज भी रिलीज नहीं होगा, इसीलिए स्टैंड बाई सेक्शन के लिए चेक करने के लिए मैं ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। आप लोगों को काम करने के लिए बहुत ज़्यादा आसान होगा, इसीलिए ये वाला सिस्टम को चेक करना ज़रूरी है। कहाँ पे कितना चेक करना है, पहले तो हमारा ये वाला इफ्रॉम आईसी पे वोल्टेज आ गया है, क्रिस्टल पे कितना वोल्टेज है वो भी देख लेते हैं। देखिए 2 वोल्ट, मीटर को सामने ले आता हूँ, ये देखिए क्रिस्टल पे वोल्टेज आना चाहिए, देखिए टू वोल्ट आ चुका है और दूसरा पिन पे भी वही वोल्टेज आएगा, देखिए वन पॉइंट नाइन। मतलब हमारा क्रिस्टल पे भी वोल्टेज है, मतलब हमारा सिस्टम पे भी वोल्टेज सिस्टम काम करना चाहिए, क्योंकि इफ्रोम आईसी और हमारा क्रिस्टल काम कर वोल्टेज दे रहा है, वोल्टेज आ रहा है, मतलब हमारा सिस्टम आईसी भी काम करना जरूरी है। ये स्टैंड बाई क्यों हो गया है वो देखने के लिए हमारा इस पे स्टैंड बाई पिन को खोजना जरूरी है। स्टैंड बाई पिन को खोजने के बाद ही पता चलेगा हमारा सिस्टम पे कहाँ पे काम कर रहा है। ठीक है, मैं स्टैंड बाई पिन को खोज के आप लोगों को बता देता हूँ। दोस्तों मैंने इसका स्टैंड बाई पिन को ढूंढ के निकाल लिया हूँ और स्टैंड बाई पिन होता है ये वाला हमारा सिस्टम आईसी पे। सिस्टम आईसी का नंबर पहले देख लेता हूँ, धुंधला सा दिखेगा, eight eight nine five, eight eight nine five का ये वाला आईसी है। और ये वाला आईसी पे चेक करेंगे हमारा स्टैंड बाई पिन कौन सा है। और पावर दे चुका हूँ और पावर देने के बाद इसका stand by stand by pin आप लोग गूगल कर सकते हैं। गूगल करने के बाद इसका स्टैंड बाई पिन निकल आएगा। और ये जो हमारा लास्ट वाला पिन है 64 वाला पिन, ये हमारा स्टैंड बाई पिन है। स्टैंड बाई पिन पे जब तक हमारा स्टैंड बाई रिलीज नहीं करेगा, जैसे क्या होता है एक स्विच होता है, जैसे उस पर वोल्टेज रहेगा तो हमारा सिस्टम काम करेगा, या ग्राउंड रहेगा तो वो काम करेगा। जैसे वो सिस्टम पे लिया गया है, जैसे इस पे लिया गया है 64 नंबर पिन पे, इस पे वोल्टेज दिया गया है। जैसे stand by system stand by जब रहेगा तब इस पे वोल्टेज रहेगा 2.8 वोल्ट। ये वाला पिन जाता है, ये वाला पॉइंट जाता है हमारा, दिखाता हूँ, ये वाला 64 नंबर पिन जाता है हमारे ये वाला ट्रांजिस्टर पे। ये 1815 का ये वाला ट्रांजिस्टर दिया जाता है। इस ट्रांजिस्टर पे पहले एक रेजिस्टेंस दिया गया है, देख सकते हैं ये वाला रेजिस्टेंस। ये रेजिस्टेंस पे फ्रीक्वेंसी तो आ जाएगा और वोल्टेज जो दिया गया था वोल्टेज इस पे आके रोध कर देगा, तो ये वाला रेजिस्टेंस दिया गया है। इसीलिए क्या किया गया है, देखिए ये जो हमारा 2.7 वोल्ट ये वाला पॉइंट पे 64 नंबर पॉइंट पे टू, 2.7 वोल्ट जो आ रहा था वो वाला पिन वोल्टेज आता है इस वाला पॉइंट पे। देखिए टू पॉइंट ये वाला रेजिस्टेंस पे आ जाता है और रेजिस्टेंस पे आने के बाद देखिए 2.7 वोल्ट आ चुका है। उसके बाद इस वाला रो पॉइंट पे जो हमारा ट्रांजिस्टर पे जाता है, ट्रांजिस्टर पे पॉइंट सिक्स वोल्ट है, पॉइंट सिक्स मतलब दोस्तों ज़्यादा वोल्टेज आ जाएगा तो क्या होगा, हमारा ये वाला ट्रांजिस्टर उड़ जाएगा। इसीलिए इसको रोध करके एक स्विचिंग करने के लिए काम करा किया गया है। और ये अठारह पंद्रह ये स्विचिंग करके ये वाला पिन पे तो हमारा पॉइंट सिक्स आ जाता है। और पॉइंट सिक्स आने के बाद जो दूसरा नंबर पिन है, ये दूसरा नंबर पिन पे हमारा एक स्विचिंग करता है जो इस ट्रांजिस्टर को काम करता है। इस ट्रांजिस्टर पहला नंबर ट्रांजिस्टर, यही ट्रांजिस्टर हमारा पावर सेक्शन से भी हमारा कंट्रोल में लेता है। जैसे क्या किया गया है, ये ट्रांजिस्टर इस पावर सेक्शन पे देखिए जो हमारा प्रीसेट होता है पावर प्रीसेट, वो पावर प्रीसेट को भी काम ये कंट्रोल में लिया गया है। और इस वाला पॉइंट पे आने के बाद हमारा ये ट्रांजिस्टर को ऑन करता है। ये स्विचिंग जब करेगा ये ट्रांजिस्टर ऑन होगा और ऑन होने के बाद ये दोनों ट्रांजिस्टर हमारा 5 वोल्ट और 8 वोल्ट बनाएगा। जैसे ये पहला नंबर पिन पे हमारा 5 वोल्ट बनता है और दूसरा नंबर पिन पे बनता है 8 वोल्ट। और ये वाला जो ट्रांजिस्टर दिया गया है ये ट्रांजिस्टर हमारा 5 वोल्ट बनाता है। जैसे हमारा ये वाला 5 वोल्ट डायरेक्ट आता है हमारा इफ्रॉम आईसी को डायरेक्ट सप्लाई देने के लिए, और सेंसर पिन को जो I R voltage होता है, I R voltage, वो वाला पिन को वोल्टेज देने के लिए, क्योंकि स्टैंड बाय रिमोट से भी ऑन किया जाता है, इसीलिए ये वाला वोल्टेज जरूरी है। देखिए इस पे देखिए ये तो 5 वोल्ट हमारा ऑन है क्योंकि स्टैंड बाय वोल्टेज होता है, और ये जो 8 वोल्ट है 8 वोल्ट हमारा जीरो दिया गया है। और ये वाला वोल्टेज भी चेक करेंगे, देखिए हमारा पॉइंट टू पॉइंट थ्री आ रहा है। और इस पे जो मिडिल वाला जो पिन दिया गया है, इस पे हम मिडिल वाला पिन पे देखिए 7.3 जो हमारा मेन आईसी मेन सप्लाई से वोल्टेज आ रहा है जो 12 वोल्ट के पॉइंट से। और उसके बाद जो तीसरा वाला पहला नंबर पिन हमारा ग्राउंड है, दूसरा नंबर हमारा सप्लाई पिन है, और तीसरा नंबर पिन होता है हमारा ये जीरो दिया गया है। कि लेकिन दोस्तों ये वाला पिन पे हमारा वोल्टेज आना चाहिए। देखिए एक रेजिस्टेंस भाया करके इस पे भी हमारा सप्लाई दिया गया है जो 5 वोल्ट 8 वोल्ट ऑन करने के लिए, ठीक है। ये वाला पिन पे हमारा मिनिमम 8 वोल्ट तक आना चाहिए। जब तक स्टैंड बाई रहेगा तो ये वाला पॉइंट पे वोल्टेज नहीं आएगा। मैं देख ये जो हमारा की बोर्ड की बोर्ड पे जो पॉइंट कनेक्टेड होता है उसको मैं टच करूँगा। टच करने के बाद ये स्टैंड बाई से रिलीज हो जाएगा। और मैं क्या बता रहा था, 2.7 वोल्ट इस पे आ रहा था, वो 64 नंबर पिन पे वो वाला वोल्टेज हमारा जीरो हो जाएगा। और जीरो होने के कारण ही हमारा जो सिस्टम पे जो इस वाला पॉइंट पे पहला नंबर जो ट्रांजिस्टर स्टैंड बाई ट्रांजिस्टर बोला जाता है, इस पे भी जीरो हो जाएगा। पॉइंट जो सिक्स वोल्टेज था वो वाला जीरो हो जाएगा। उसके बाद दूसरा नंबर पिन पे हमारा वोल्टेज आ जाएगा 8.6। 8.6 आने आ जाएगा। आने के बाद क्या होता है देखिए, पहला नंबर पिन तो हमारा ग्राउंड था ही वाला स्टैंड बाई, जो एक वाला ट्रांजिस्टर हमारा स्टैंड बाई जो रिलीज करता है, स्विचिंग करता है, इसके बाद जो हमारा वोल्टेज रिलीज करता है ये वाला पिन पे हमारा पहला नंबर ग्राउंड है, दूसरा नंबर पे जो हमारा 7.6 आ रहा था उस पे देखिए जीरो हो गया है, ये देखिए जीरो हो गया है। और तीसरा नंबर पिन पे हमारा वोल्टेज आ गया है 0.6, और 0.6 आने के बाद इस पे क्या होता है, पहला तो ये नंबर ये ट्रांजिस्टर पे हमारा 5 वोल्ट था, इस पे भी 5 वोल्ट रहेगा। उसके बाद जो ये वाला पिन पे हमारा वोल्टेज नहीं था इस पे आ जाएगा 8 वोल्ट और इस पे आ जाएगा हमारा 5 वोल्ट, ठीक है। और 5 वोल्ट 8 वोल्ट ऑन होने के बाद हमारा सिस्टम पे देखिए ये वाला जो ट्यूनर को सप्लाई दिया जाता है उस पर भी 4.8 आ चुका है। और दूसरा भी देख लेते हैं जो हमारा 8 वोल्ट सप्लाई हमारा आई के लिए दिया जाता है वो वाला पॉइंट पे भी देख लेते हैं, ये वाला पॉइंट पे हमारा 8 वोल्ट आ जाएगा। 8 वोल्ट आने के बाद हमारा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सेक्शन ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद हमारा ई एच टी रनिंग करना शुरू हो जाएगा। कैसे आप लोग समझ सकते हैं उसके लिए मैं बता रहा हूँ। हॉरिजेंटल सेक्शन पे जो वोल्टेज होता है, हमारा पावर सेक्शन जब स्टैंड बाई पे था तो ये वाला वोल्टेज हमारा लो हो गया था, मैं बताया था। देखिए इस पे फिर से चेक करेंगे, पहला नंबर पिन पे हमारा जो 72 82 आ रहा था उस पे देखिए 111 वोल्ट आ चुका है। दूसरा नंबर पिन पे जो हमारा 13 वोल्ट 14 वोल्ट आ रहा था उस पर 25.9 आ चुका है। और जो हमारा रेगुलेटर वोल्टेज होता है उस पर 7.8 आ रहा था, 11.1 आ चुका है। और देखिए ये वाला पिन पे भी हमारा 17 वोल्ट आ चुका है। मतलब हमारा पावर सेक्शन से जो वोल्टेज रिलीज होना चाहिए वो वोल्टेज भी रिलीज हो चुका है। उसके बाद जो हमारा 110 वोल्ट जो हमारा सप्लाई आने के बाद हमारा ई एच टी ऑन होता है, ये वाला पॉइंट पे देखिए 111 वोल्ट, वो वाला वोल्टेज आने के बाद हमारा ई एच टी जब हॉरिजॉन्टल सेक्शन रन करेगा तो हमारा इस पे वोल्टेज बनेगा एक 200 वोल्ट, 200 वोल्ट 180 वोल्ट जो ला जाता है, जैसे जो सिस्टम पे दिया जाता है। मतलब हमारा ई एच टी रन कर रहा है, वोल्टेज बूस्ट हो रहा है, मतलब हमारा रन कर रहा है। उसके बाद हमारा वर्टिकल सेक्शन भी रन हो चुका है और सभी सिस्टम पे हमारा वोल्टेज जहाँ जितना होना चाहिए वो वोल्टेज आ चुका है। और हमारा टीवी पे स्क्रीन पे भी जो लाइट नहीं था वो लाइट भी आ चुका है। मतलब दोस्तों क्या हुआ, हमारा टीवी स्टैंड बाय मोड पे पड़ा गया था और स्टैंड बाय मोड पे पड़ने के कारण ही हमारे सिस्टम पे वोल्टेज पावर सेक्शन लो कर दिया था और हमारा 5 वोल्ट 8 वोल्ट बनना बंद कर दिया था और हमारा सिस्टम स्टैंड बाय मोड पे पड़ा हुआ था, सिस्टम आईसी।
और उसको जब मैं स्टैंड बाई से रिलीज कर दिया तो हमारा सिस्टम का वोल्टेज, जो पावर सेक्शन का वोल्टेज लो हो गया था, वो वाला वोल्टेज भी ओके हो गया है, वो जितना जिस पे वोल्टेज होना चाहिए था, और हमारा फाइव वोल्ट एट वोल्ट बनना भी शुरू हो गया है। और हमारा टीवी पे पिक्चर भी, जो लाइट नहीं था हमारा स्टैंड बाई टीवी पे पूरा ब्लैंक था, वो वाला स्क्रीन हमारा लाइट भी आ चुका है, मतलब हमारा टीवी ओके हो गया है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।